बरेली न्यूज़ पुराने भूमि विवाद की रंजिश के चलते हरद्वारी लाल पुत्र भगवान दास ने शून्य ग्रा शून्य बलेही थाना शाही जिला बरेली की ढाई बीघा जमीन पर करीब 25 साल से कब्जा कर रखा है।
सकते हैं गाँव के जो प्रधान हैं। ये उनका गाँव है बलेही, थाना शाही में पड़ता है।
जब हरद्वारी लाल ने कब्जा छोड़ने को कहा तो दिनांक तेरह छह दो हजार तेईस को को समय करीब साढ़े नौ बजे रात्रि में हरद्वारी लाल अपने परिवार वालों के साथ घर पर बैठा हुआ था।
ये रोड था और ये वो अपनी मर्ज़ी के मालिक हैं और वो अपने हिसाब से सारा काम करवाते हैं। ये रोड था, रोड की स्थिति देख सकते हैं आप।
तभी विपक्षी गण दीनानाथ पुत्र हरचरण लाल व चंद्रपाल पुत्र हरचरण लाल व वेदपाल पुत्र हरचरण लाल व किशन पुत्र चंद्रलाल व मनोज कुमार पुत्र वेदपाल निवासी गण ग्राम बलेही थाना शाही बरेली अपने हाथों में लाठी डंडे लेकर मां बहन की गंदी गंदी गालियां देते हुए घर में घुस आए और प्रार्थी व उसके भाई तुलाराम व चतुरा देवी पत्नी तुलाराम व हरद्वारी लाल के पुत्र विकास व अमित व सूरज ने गाली देने से मना किया तो विपक्षीगण ने लाठी डंडों व लातों घूसों से बुरी तरह मारपीट व घर में तोड़ फोड़ की शोर होने पर गांव के लोगों ने आकर बचाया।
रोड का अता पता नहीं है यहाँ पर। जंगल और घास और ये खेत। आप देख सकते हैं, देखिए किस हिसाब से ये गाँव की गलियाँ हैं जो अब नाले में नज़र आ रही हैं। ये गाँव के जो प्रधान हैं, दुर्गावती नाम है और उनके पति हैं जो मेवाराम, सेवाराम, सॉरी सेवाराम नाम है। वो देखते हैं क्या कार्य करवा रहे हैं, सरकारी पैसा जो आ रहा है गाँव में कोई भी कार्य नहीं हो रहा है।
झगड़े में हरद्वारी लाल के सिर में व तुलाराम के सिर व चतुरा देवी को चोट व विकास के
देखिए मैं गाँव
सर हमारी पुलिस अगर पुलिस हमारी सुनवाई नहीं करेगी तो बताइए आप हम कहाँ जाएँगे?
गंभीर चोटें आ गई। सबका मेडिकल उसी दिन सरकारी अस्पताल फतेहगंज पन शून्य में हुआ था। पुलिस द्वारा उचित धाराओं में मुकदमा पंजीकृत कर लिया गया, किंतु कोई गिरफ्तारी नहीं हुई है।
हमारे हमारी पुलिस प्रशासन हमारी सुन नहीं रही मदद हमें चाहिए पुलिस से।
दबंग लोग हैं ये इस तरह की दबंग लोग इस तरह की दबंगई सरकार चलेगी तो बताओ गरीब आदमी का क्या होगा?
विपक्षी काफी दबंग किस्म के हैं, अभी भी पीड़ित परिवार को जान से मारने की धमकी दे रहे हैं।
क्या बुरा हाल होता है होता चला जाएगा इस हिसाब से तो।
पीड़ित परिवार काफी डरा व सहमा हुआ है, उन्हें अपनी
हमारे छोटे छोटे बच्चे हैं
सरकार
जान का खतरा
बताओ हम क्या
भी कोई एक्शन नहीं ले रही
लगातार बना
कर सकते हैं।
सरकार एक्शन लेगी तो दबंग लोग आराम से
हुआ है और शासन
छोटे छोटे बच्चे हैं।
बैठेंगे लेकिन गरीब आदमी कम से कम सुकून से बैठ के खा तो सकेगा।
प्रशासन से न्याय की गुहार लगा रहा है, लेकिन कहीं कोई सुनवाई नहीं हो रही है।
वे तो निरे होंगे दस बारह होंगे पंद्रह बीस मार मार रहे हैं हमारे हमारे बच्चे छोटे छोटे हैं बताओ हम कहाँ जाएँगे हमारा घर रोड तोड़ दिया है।
पीड़ित का कहना है कि भविष्य में इनके साथ कोई भी अप्रिय घटना घटती है, इसका पूर्ण उत्तरदायित्व शासन प्रशासन
बताओ अब तो वहाँ से आ रहे हैं हम कहाँ जाएँगे किसके घर में रहेंगे? हमारी
बताओ ये बारिश हो
व विपक्षीगण
कोई सुनवाई पुलिस
रही है एक एक बूंद
उपरोक्त का
नहीं कर रही है।
घर में गिर रही है क्या करें हम?
होगा।
बच्चों को लेकर कहाँ जाएँ?
ब्यूरो रिपोर्ट सत्य कुमार बरेली से।
क्या नाम है आपका?
तुलाराम नाम है।
कहाँ रहते हो आप?
हम भले ही रहते हैं।
भले थाना कौन सा आपका?
थाना हमारा साई है।
क्या हुआ था बताइए।
ज़मीन का विवाद था कई सालों से ज़मीन ये हमारी जोतते चले आ रहे थे दीनानाथ और चंद्रपाल।
कौन? ये लोग कहाँ रहते हैं?
ये भी बलेही में रहते हैं।
ठीक है, फिर लगभग कितने साल से जोतते हुए आ रहे हैं?
तो लगभग बीस बाईस साल से ज़मीन हमारी जोतते चले आ रहे थे ये।
तो आपने पहले ऑब्जेक्शन नहीं उठाया?
पहले ऑब्जेक्शन इसलिए नहीं उठाया था कि मतलब वो हमारे माँ बाप के लिए ये पहले से ही मारते चले आ रहे हैं।
जी।
तो हमारे माँ बाप ने अगर वो इनसे कुछ कहते तो वो इन्हें मारते पीटते थे। तो उस चक्कर में जो है हमारे माँ बाप डरे हुए थे तो हमने इस चीज़ की हिम्मत करके हमने कहा उनसे कि मतलब हम अपनी ज़मीन स्वयं करेंगे।
अच्छा। ठीक है, फिर क्या हुआ?
तो अपने बाप से कहा तो वो बोले कि वो ज़मीन अपनी कर लियो बेटा, कोई बात नहीं है, लेकिन उसमें मेड़ तो पड़नी चाहिए पहले। तो हमने कही कि ठीक है, मेड़ डलवा देंगे, मेड़ पड़ जाएगी, लेकिन तुम कहोगे तभी तो पड़ेगी मेड़।
जब पहले इन्होंने कब्जा किया था तो आपने रोकना नहीं?
तो हम लोग छोटे छोटे थे उस समय।
फिर?
जब हम छोटे छोटे थे तो ये लोग पहले से ही बड़े हैं, ये चार भाई हैं, हम दो भाई हैं, हम छोटे छोटे थे, ये सब लोग समझदार थे, सब शादी शादीशुदा थे ये।
अब क्या दिक्कत आ रही है?
अब दिक्कत ये आ रही है कि जनवरी में ये लोग हमारे पास आए थे।
जी।
जनवरी में हमारे पास आए तो ये लोग ये बोले हमारे पिताजी से कि मतलब खेत का बैनामा करवाओ। तो
ऐसे ना करवाओ तो
कौन आया था?
तो ब, तो बैनामा की
करवाऊँगी।
कौन आया था?
दीनानाथ आए थे, चंद्रपाल आए थे, जिसमें वेदपाल भी थे, पूरा परिवार है।
मतलब इनका पूरा परिवार है। फिर?
तो इन लोगों ने ये कहा कि मतलब खेत का बैनामा करवाओ तो हमारे पिताजी ने ये कह दिया कि तुम्हारे दस हज़ार रुपये हैं, तुम अपने दस हज़ार रुपये ले सकते हो, लेकिन खेत का बैनामा नहीं करवाएँगे।
दस हज़ार रुपये में रखा था क्या?
दस हज़ार रुपये में मतलब गलाव में पड़ा हुआ था खेत।
अच्छा।
तो ये बोले कि ना, हम सब रुपए दे चुके हैं, हमारे खेत का बैनामा करवाओ। खेत नहीं देंगे हमें, हम तुम्हें किसी भी हालत में हमें बैनामा करवाना ही करवाना है।
तो आप लोगों को कोई पैसा दिया था इन्होंने?
नहीं, हमने कोई पैसा नहीं लिया है।
अच्छा। तो फिर उसके बाद?
उसके बाद फिर हम इस चक्कर में थे कि ये लोग रिश्तेदारों को इकट्ठा कर रहे थे सभी को तो हमने इस विचार में थे कि मतलब सभी रिश्तेदार इकट्ठे होंगे तो हमारा कोई ना कोई निर्णय निकल के आएगा सामने।
हम्म।
जब हमारे सभी रिश्तेदार इकट्ठे हो जाएँगे तो कुछ ना कुछ हल निकाल के ही रखेंगे कि मतलब क्या सही है और क्या गलत है इसमें। तो इन लोगों ने रिश्तेदार तो इकट्ठे नहीं हुए, लेकिन गाँव की एक पंचायत इकट्ठी करी थी।
फिर?
उसमें काफ़ी लोग इकट्ठे थे, गाँव के भी थे, पहाड़पुर के भी थे और बंसीपुर तक के कुछ लोग आए हुए थे यहाँ पर। तो ये लोग बोले कि बताओ क्या करना है तो हमने उनसे यही कही कि देखो भाई तुम्हारे दस हज़ार रुपये हैं और आप अपने दस हज़ार रुपये ले लें, खेत का बैनामा नहीं करवाएँगे, हमारी तुम्हारी कोई बहस बुराई नहीं है। भैया बंदी चली आ रही है और भैया बंदी ही बनी रहेगी।
जी।
तो ये बोले कि भैया बंदी कहाँ रही, भैया बंदी तो ख़त्म हो गई फिर आज से।
फिर ये आपके आप लोगों की जो चोटें लगी हुई हैं ये चोट कैसे आई है?
ये चोट ऐसे आई कि हम खाना खा रहे थे।
जी।
खाना खा रहे थे, रात के पौने दस बजे की बात है।
जी।
खाना खाने को बैठे तो ये ये कह रहे थे कि दरवाजे पे बैठकर कि इन लोगों की कमाई का पैसा इनके बुरे में लगाएँगे हम।
अच्छा।
तो हमारी मिसेज ने ये कह दिया कि मतलब जब हमारा पैसा बुरे में लगाएँगे वो तो उनका पैसा कौन सा अच्छे में लग जाएगा।
अच्छा।
बस इतनी बात हुई है, इतनी बात होने के बाद में फिर कोई बात नहीं हुई। इन लोगों ने मार तोड़ घर में घुस के चालू कर दी है।
अच्छा फिर इसकी इसकी सूचना आपने थाने में करी?
उनके आदमी हम पर लिपट गए।
इसकी सूचना थाने में तो हम बाद में पहुँचे हैं, ये लोग मारपीट करके सबसे पहले चले गए हैं थाने को। हम लोग तो पड़े रह गए थे बेहोश, बच्चे तो हमारे बड़े भाग से बचे हैं। मालिक की कृपा ऐसी हुई कि जो बच्चे बच गए, नहीं तो बच्चों के बचने का भी कोई चांस नहीं था उसमें।
अच्छा। तो पुलिस से आपने क्या सहायता मांगी? पुलिस ने क्या मदद करी आपकी?
पुलिस से सहायता मांगी थी, लेकिन पुलिस ने मदद क्या करी है? पुलिस अभी तक तो हमारी
सुनिए ना रही है।
किसी भी उसमें आई नहीं है जांच पड़ताल में हमारे कहने के अनुसार।
आप क्या चाहते हो आप?
अब हम ये चाहते हैं कि इन लोगों पे तत्काल तुरंत कार्रवाई की जाए।
हाँ हमें इंसाफ चाहिए।
हमें चाहिए इंसाफ।
अच्छा। आपका नाम क्या है?
हरद्वारी लाल
लाल। कहाँ रहते हो आप?
भले ही नहीं रहता
भले ये कौन है आपके?
ये छोटा भाई है।
अच्छा तो क्या हुआ था ये जो विवाद हुआ है आ, क्या बात रही इसमें?
ये ज़मीन का विवाद है वो लोग दारू पी पी के गाली दे रहे थे और हम जब हम उनसे 200 मीटर दूरी पर दूर हैं जब हमने गदर सुना तो हम नहीं किए।
जी। आप लोग क्या चाहते हो?
मदद चाहते हैं मीडिया बंधु की भी और पुलिसकर्मियों की भी।
ठीक है। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम भगवान दास है।
भगवान दास जी ये ज़मीन का विवाद चल रहा है ये क्या है क्यों चल रहा है कुछ बता सकते हैं आप?
हाँ हाँ। मैं बता सकता हूँ मैंने इनसे दस हज़ार रुपये ले लाए खेत खेत गिराऊ।
बोलिए। जी। अच्छा।
हाँ।
किन से लिए थे?
चंद्र उनसे लाए दीनानाथ से।
दीनानाथ।
हाँ।
दीनानाथ के पिता का नाम क्या है?
हरचरण लाल मेरे बड़े भाई वे।
अच्छा अच्छा तो फिर क्या हुआ था?
फिर ये हुआ है कि चलते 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 बाईस साल के लिए मैंने गलाऊ में डाली थी।
हाँ।
बाईस साल में ये
कितनी जगह है?
हैं वो है सवा दो बीघा खेत।
अच्छा तो ये तुलाराम कौन है?
हाँ। ये लड़का है मेरे छोटे वाला।
तो अब जो विवाद हो रहा है वो इस ज़मीन को लेके हो रहा है?
हैं।
जगह को लेके हो रहा है जो लड़ाई दंगा हो रहा है?
अब बेटा देखो कानून तो वही है वहीं से चली है।
नहीं तो इसमें सच्चाई क्या है?
सच्चाई यही है कि उसी को लेके चल रहा है ज़मीन के लिए।
तो ज़मीन तो आपकी है ना?
ज़मीन तो मेरी है ना।
आपको मिलनी चाहिए ना?
अब देखो ऊपर वाले कि ये छीन तो बोल रहे हैं ना मुझसे।
छीन रहे हैं वो लोग।
हाँ जबरिया छीन रहे हैं।
ठीक है।
हाँ।